साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वन लाइनर क्वेश्चन जो कि हमारे t.s. eliot पर आधारित हैं और ये सभी क्वेश्चन हमारे PGT के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इससे पहले भी हम एक वीडियो इस पर बना चुके हैं, ये हमारा पार्ट सेकेंड है दोस्तों। अगर वो वाला नहीं देखा है तो एक बार जा कर के देख लीजिएगा। तो चलो आज की वीडियो हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले ज़रा ये देख लीजिएगा कि t.s. eliot का पूरा नाम क्या है, थॉमस स्टर्न एलियट। इनका जन्म 26 सितंबर 1888 को और मृत्यु 4 जनवरी 1965 को हुई थी दोस्तों। तो चलो आज हम लोग शुरुआत करेंगे, क्योंकि पहली वीडियो में हमने 1 से लेकर के 40 तक डिस्कस किया, आज 41 से लेकर के आगे के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे साथियों। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था ये वाला क्वेश्चन, अर्थात इसमें क्या था, दत्ता, ओके दत्ता, द, इसके बाद दाध्वनम दमयंता शांति शांति शांति, ये एलियट द्वारा जो प्रयुक्त शब्द हैं इस लाइन में, ये किस भाषा के हैं, ऐसा क्वेश्चन है हमारा, तो वो संस्कृत भाषा के हैं। अगला क्वेश्चन जो 41 नंबर का था कि इन द वेस्टलैंड, जो t.s. eliot की बहुत ही फेमस वर्क है द वेस्टलैंड, उसमें the Himalaya are said to be, Himalaya को क्या बोला गया है, तो हिमवंत बोला गया है। यानी कि t.s. eliot ने अपने वर्क द वेस्टलैंड में हिमालय को किस नाम से पुकारा है, हिमवंत के नाम से। 41 नंबर हमारा क्या कहता है, इकतालीस नेक्स्ट हमारा कहता है कि इंडीड, इंडीड का मतलब होता है साथियों वास्तव में, सो डीपली बहुत ज़्यादा गहराई से, इतनी गहराई से मैं ऋणी हूँ, एम आई इंडेप्टेड, मैं ऋणी हूँ मिस बेस्टन्स बुक, किसका, मिस बेस्टन की पुस्तक का मैं वास्तव में बहुत गहराई से ऋणी हूँ। और इसके बाद will elucidate the difficulties of the poem much better than any notes can do. उन्होंने क्या कहा कि कविता की कठिनाइयों को किसी भी नोट्स की तुलना से बेहतर कर सकती है और किसी भी व्यक्ति को इस तरह की सलाह देने की सलाह देती है। यानी कि उन्होंने क्या कहा, recommended it to any who think such an elucidation of the poem worth the trouble. Okay, about which book, कौन सी पुस्तक की बात कर रहे हैं आप, मिस बेस्टन की कौन सी पुस्तक है, इस एलियट टॉकिंग। जो t.s. eliot हैं वो मिस बेस्टन की किस कविता के बारे, सॉरी किस किताब के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये जो कविता है फ्रॉम रिचुअल टू रोमांस, कौन सी किताब की बात कर रहे हैं, रिचुअल टू रोमांस। अगर हम बात करें रिचुअल टू रोमांस लिखा किसने है, तो मिस बेस्टन ने लिखा है। तो इसी के बारे में इस पैराग्राफ में चर्चा की गई है, किसके द्वारा, t.s. eliot के द्वारा दोस्तों। अगला 43 नंबर हमारा कहता है व्हेन, कब एंड फ्रॉम कहाँ से, वेयर did Elliot's, Eliot के एंसेस्टर्स मीन्स पूर्वज मिग्रेट हुए थे टू अमेरिका। इसका मतलब ये हुआ है कि एलियट के जो t.s. eliot थे उनके पूर्वज कब और कहाँ से अमेरिका आए थे। तो कब और कहाँ से आए थे, तो यहाँ पर ज़रा समझिएगा, ये आए थे इन 1668 में, यानी कि 1668 में आए। आए कहाँ से? फ्रॉम ईस्ट कोकर। अब ये ईस्ट कोकर क्या है? ईस्ट कोकर एक गांव का नाम है और ये गांव कहाँ है? इन ईस्ट कोकर एक गांव का नाम है और ये गांव है कहाँ? इन समरसेटशायर में है। और समरसेटशायर ये क्या है? एक जिला का नाम है वहाँ इंग्लैंड के। ओके, इंग्लैंड के एक जिला का नाम है और इंग्लैंड के समरसेटशायर जिला से ईस्ट कोकर नामक गांव से इनके एंसेस्टर्स, इनके पूर्वज जो हैं वो अमेरिका के लिए आए थे। तो और कब आए? 1668 में। हम इनके पूर्वज की बात कर रहे हैं, फिर इनको समझ लो कहीं, ठीक है। नेक्स्ट, इन नाइनटीन उन्नीस सौ में Eliot was born, Eliot won a gold medal. इन्होंने गोल्ड मेडल जीता फॉर किसके लिए? लैटिन के लिए। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि 1900 में एलियट ने गोल्ड मेडल जीता था किसके? लैटिन के लिए। ये जब स्कूल में थे, स्कूल में, आ, इन्होंने लैटिन के लिए इनको स्कूल स्तर पर गोल्ड मेडल दिया गया था साथियों। अगला हम बात करेंगे 45 नंबर में, इन विच यूनिवर्सिटी, कौन सी यूनिवर्सिटी से did Eliot Eliot pursue. Pursue का मतलब होता है साथियों <clears throat> कि किसी की लक्ष्य को रखना या किसी लक्ष्य का पीछा करना। Pursue a course of studies in language and literature. Okay, इसका पहले मतलब समझ लीजिएगा कि किस विद्यालय, विश्वविद्यालय में एलियट ने भाषा और साहित्य में अध्ययन का एक कोर्स किया और किस किस में, द क्लासिक्स में, जर्मन में, फ्रेंच एंड इंग्लिश लिटरेचर में। तो वो यूनिवर्सिटी कौन सी थी? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से। यानी कि इनके कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि किस विश्वविद्यालय से एलियट ने भाषा और साहित्य में अध्ययन का एक कोर्स किया और वो कौन सी भाषा और साहित्य, क्लासिक्स में, जर्मन, फ्रेंच और अंग्रेजी साहित्य की बात कर रहे हैं, तो वो हार्ड, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से किया था इन्होंने। Eliot was much influenced, जो t.s. eliot थे वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे, प्रभावित थे बाय his to teachers. उनके दो, देखो हर किसी की ज़िंदगी में दो अध्यापक ज़रूर होते हैं, चाहे स्कूल स्तर पर हो, कॉलेज स्तर या यूनिवर्सिटी लेवल पर, कोई ना कोई हमारा फेवरेट टीचर ज़रूर होता है। Same to same T.S. eliot भी अपने दो अध्यापकों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, बहुत ज़्यादा उन, उन पर प्रभाव पड़ा उनका, दो टीचर्स का। उनमें से एक का नाम वन ऑफ देम, उनमें से बाज जॉर्ज संटैना, एक का नाम जॉर्ज संतैना था, यानी कि संतयाना, ध्यान रखिएगा जॉर्ज संतैना। तो दूसरा कौन था? अगर हम दूसरे की बात करें तो इरविंग बेविट थे, ठीक है, याद रखोगे कौन थे, इरविंग बेविट थे। पहले तो इलियट के जीवन आ, क्या कहा इसमें, एक बार फिर रिपीट कर लो कि इलियट अपने दो शिक्षक शिक्षकों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, उनमें से एक थे जॉर्ज संतयाना और दूसरे का नाम था इरविंग बेबिट। अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे सैंतालीस नंबर पे, the reading of Arthur Symons. ये आर्थर नहीं है, गलती नहीं कर, ये नाम ही है उनका आर्थर सिमोन्स। जो आर्थर साइमंस थे, आर्थर साइमंस की एक पुस्तक थी दी सिंबोलिस्ट मूवमेंट, ओके, उसको पढ़ा था इन लिटरेचर साहित्य में, क्रिएटेड उत्पन्न करते his interest in the poetry of, किसकी पोएट्री में इनकी रुचि पैदा हो जाती है, तो लेफार्जू। और लेफार्जू कौन होते हैं? लेफार्जू एक फ्रेंच सिंबोलिस्ट होते हैं, फ्रेंच के एक प्रतीकात्मक वाद, ओके, एक सिंबोलिस्ट होते हैं ये फ्रेंच के, फ्रांसीसी प्रतीकवादी कह सकते हो। तो साहित्य में आर्थर साइमन की द सिंबोलिस्ट मूवमेंट को पढ़ने से उनकी कविता में एक रुचि पैदा हुई। तो कौन थी? तो लफार्गी। कौन थे? लफार्गी। और लफार्गी कौन थे? एक फ्रांसीसी सिंबोलिस्ट थे, प्रतीकवाद थे दोस्तों। दूसरा नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे 48 नंबर पे, when did Eliot get his degree of graduation. T S Eliot ने अपने ग्रेजुएशन की डिग्री कब ली और कहाँ से ली? दो क्वेश्चन, व्हेन एंड वेयर। तो कब ली? 1910 में ली। कहाँ से ली? हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ली थी। तो इलियट ने स्नातक की डिग्री कब प्राप्त की? 1910 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से प्राप्त की। अगला उनचास नंबर हमारा क्या कहता है, this is the way, this is the way the world ends, not with a bang with a whimper. यहाँ पर समझिएगा, अर्थात मैं यहाँ पर बता देता हूँ, बैंग का मतलब होता है बेसिकली, बैंग को, अ, हिंदी में क्या कहते हैं, धमाका करना। और अगर हम बिम्पर की बात करें, बिम्पर का मतलब होता है रिरियाना, ठिनठिनाना, ये इसका हिंदी मीनिंग निकलता है। फिलहाल ये हालो मैन से लिया गया, मैं इसका हिंदी भी बता देता हूँ आपकी सरलता के लिए।
कि अगर हम बात करें इसका कि ये वह तरीका है, दिस इज द वे, ये वह तरीका है जिस पर दुनिया धमाके के साथ नहीं बल्कि फुर्ती के साथ समाप्त होती है। तो ये कहाँ से लिया गया? द हॉलो मैन से। अगला, time presents time past are both, चाहे वो टाइम प्रेजेंट का हो चाहे वो टाइम पास्ट का हो, ये दोनों ही आर बोथ, दोनों ही कंटेंट करते हैं इन फ्यूचर टाइम में। कहाँ? टाइम फ्यूचर को इंडिकेट करते हैं, और टाइम फ्यूचर कंटेंट कंटेन करता है इन टाइम पास्ट में। अब इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, यानी कि जो वर्तमान समय है या जो बीता हुआ समय है, दोनों ही समय के भविष्य में निहित है, और समय भविष्य जो आपका भविष्य का समय है वो अतीत में निहित है। क्या फिर एक बार रिपीट कर देते हैं, देखिए कंफ्यूजन मत होइएगा किसी तरीके से। उन्होंने ये कहा, इसमें ये समझाया गया जो वर्तमान समय है हमारा या जो बीता हुआ समय यानी कि हमारे अतीत का समय, ये दोनों ही समय भविष्य में निहित होते हैं, और जो भविष्य का समय होता है वो अतीत में निहित होता है। तो ये लाइनें कहाँ से ली गई, इनका मतलब ये है वेयर डज, यहाँ पे does, where does these lines appear, तो फोर क्वार्टेट्स से ली गई हैं। कहाँ से? फोर क्वार्टेट्स से। और 51 पे अगर हम जिक्र करें तो I have given you the power of choice. अब इसका अर्थ क्या हुआ कि मैंने आपको पसंद की शक्ति दी, I have given you the power of choice and you only alternate, और तुमने सिर्फ विकल्प, और आपने केवल विकल्प, अर्थात between futile speculation and unconsidered acting. अब इसे समझो ये क्या है। अब इस, अ, फ्यूटाइल स्पेकुलेशन का मतलब होता है व्यर्थ का चिंतन करना। ओके, अनकंसिडर्ड एक्टिंग का मतलब होता है जैसे मान लीजिए गैर जिम्मेदार, गैर जिम्मेदाराना अभिनय के लिए बोलते हैं, तो अनकंसिडर्ड एक्टिंग। अब इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने आपको पसंद की शक्ति दी और आप केवल विकल्प हैं। निरर्थक अटकलों, व्यर्थ का चिंतन, या हम ये कह सकते हैं गैर जिम्मेदार अभिनय के बीच। ओके, तो ये सारी पंक्तियाँ जो आपके सामने लिखी गई हैं 51 पॉइंट में, यानी कि from which drama have these lines been taken, ये कौन से ड्रामा से, कौन से ड्रामा से ये लाइनें ली गई हैं, तो ये ऊपर की लाइनें कौन से ड्रामा से ली गई हैं, द रॉक। किससे? द रॉक, बोले तो चट्टान। अगला, and the dead trees gives no shelter.
इसका मीनिंग क्या हुआ समझो, जो डेड, आ, ट्री होते हैं अर्थात जिनमें पत्ते वगैरह ना हों, सूख गए हों, तो उन्होंने कहा नो शेल्टर, मृत पेड़ पर कोई आश्रय नहीं देता। इसके बाद द क्रिकेट, देखो ये सेम मीनिंग होती है, इस क्रिकेट का मतलब झींगुर होता है। आपने देखा होगा एक प्रकार का कीड़ा होता है झींगुर, नो रिलीफ। और एक क्रिकेट का मतलब होता है, आ, सेम स्पेलिंग होती है, क्रिकेट खेल भी होता है। तो the cricket no relief and dry stones no sound in water, dry stones no sound of water. These lines appear, ये लाइनें कहाँ से होती हैं? तो ये लाइनें वेस्टलैंड से। और मैं पहले भी बता चुका हूँ वेस्टलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि 1922 में पब्लिश हुई थी। पांच भागों में, पांच सेक्शंस में ये डिवाइड है। इसका पहला section the burial of the dead है, अ गेम, दूसरा अ गेम ऑफ चेस है, तीसरा फायर सरमन है, चौथा डेथ, डेथ बाय वाटर है, और इसका अंतिम जो सेक्शन है वो व्हाट दी थंडर सेड है। तो जब जब वेस्टलैंड का जिक्र आता है मैं इनका जिक्र कर देता हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। मैंने लास्ट में दो क्वेश्चन ज़रा रखे भी हैं वेस्टलैंड के आपको दिखाने के लिए कि कितना इंपॉर्टेंट है वेस्टलैंड, और तुम्हें अगर आप PGT की तैयारी कर रहे हो तो वेस्टलैंड t.s. eliot का क्यों पढ़ना चाहिए। <clears throat> तो अब इसका मतलब क्या हुआ, 52 नंबर का मैं यही बता रहा था कि मृत पेड़ कोई आश्रय नहीं देता, क्रिकेट को कोई राहत नहीं मिलती, यानी कि वही झींगुर को कोई राहत नहीं मिलती, और सूखे पत्थर पानी की आ, पानी में आवाज़ नहीं करते। ये वेस्टलैंड, इसका मतलब वेस्टलैंड का भी मतलब क्या होता है, बिना काम काज की ज़मीन, बेकार की बंजर भूमि। खैर वेस्टलैंड में ये लाइनें लिखी गई हैं। अगर हम नेक्स्ट बात करें 53 की, O the moon shone bright on Mister Porter and they wash their feet in soda water. और ये they wash their feet in soda water, बस इतनी लाइनें याद रखिए, दे वॉश, और ये लाइनें जैसे ही आए तो समझ लीजिएगा ये वेस्टलैंड का जिक्र हो रहा है। ठीक है, किसका जिक्र हो रहा है? वेस्टलैंड का, जिसमें श्रीमती पोर्टर पर चम-, चंद्रमा चमकता है, चंद्रमा की शाइनिंग होती है और वे सोडा वाटर में अपने पैर धोती हैं। तो सोचो ये कहाँ से लिया गया, तो ये भी लाइनें कहाँ से ली गई हैं? वेस्टलैंड से। और मिसेस पोर्टर इसमें याद रखिएगा। Next, tenants of the house. Tenants का मतलब क्या होता है दोस्तों? टेनेंट्स का मतलब होता है कोई, अ, किराएदार भी कह सकते हो कि tenants of the house. Okay, thoughts of a dry rain of the dry season, these are the two last line of, okay, जेरोन्सियन की हैं। किसकी हैं? जेरोन्सियन की।
घर के किराएदारों, घर के किराएदारों, एक शुष्क मौसम में एक शुष्क मस्तिष्क के विचार, ये दोनों पंक्तियाँ कहाँ की हैं? तो जेरोन्शियन की हैं। जेरोन्शियन किसकी हैं? जेरोन्शियन, ध्यान रखिएगा। यानी कि tenants of the house thought of a dry brain in a dry season. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है जेरोन्शियन की, इसलिए याद रखिएगा। अगला हम बात करेंगे who enjoyed his own reputation. एक व्यक्ति था डेविस डचेस, ओके डचेस, तो ये व्यक्ति था, इसने t.s. eliot पर एक कमेंट किया था और t.s. eliot को कहा था calling Eliot a minor poet of twentieth century. क्या बोल दिया एलियट को? A minor poet of twentieth century बोल दिया। तो यानी कि इसका अर्थ ये हुआ एलियट को बीसवीं शताब्दी का मामूली कवि बोल दिया, मामूली सा कवि बोल दिया। तो ये कहकर किस कवि ने अपनी ही प्रतिष्ठा को कम कर लिया, अपनी ही रेपुटेशन को इंजॉयड कर लिया? ओके, ऐसा व्यक्ति कौन था? तो ऐसा व्यक्ति डे-, डेविड डाइचेस था, ठीक है, David Duchess. Who declare himself, अच्छा ये line most and most important है, जरूर याद रखिएगा, कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। किसने डिक्लेयर किया अपने आप को? Who declares himself, क्या? A classicist in literature, literature में अपने आप को क्लासिसिस्ट, इसका मतलब ये हुआ ओके खुद को साहित्य में एक क्लासिक क्लासिसिस्ट, राजनीति में एक रॉयलिस्ट, ओके, और किसमें? A royalist in politics and an Anglo Catholic in religion. तीन वर्ड, लिटरेचर में अपने आप को क्लासिसिस्ट किसने कहा, पॉलिटिक्स में अपने आप को रॉयलिस्ट किसने कहा, और रिलीजियन में अपने आप को एंग्लो कैथोलिक किसने कहा? ऐसा कौन सा व्यक्ति था, किसने अपने आप को ऐसा डिक्लेयर किया? तो वो कोई और नहीं, t.s. eliot. इनका पूरा नाम थॉमस स्टीयर्न एलियट, 1888-1965, याद रखिए, 1888 जन्म, 1965 मृत्यु। समझ आया? एक बार फिर कहो तो रिपीट कर दूं इसको, यानी कि t.s. eliot ने खुद को साहित्य में एक क्लासिसिस्ट और राजनीति में एक रॉयलिस्ट, धर्म में एक एंग्लो कैथोलिक घोषित किया। वो व्यक्ति कौन था? t.s. eliot. दोस्तों, English poetry would have had no future without the invaluable work done by Eliot. Whose opinion is this? ये कौन ऐसा महान व्यक्ति था जिसकी ये राय थी? यानी कि एलियट द्वारा किए गए अमूल्य कार्यों के बिना English poetry would have had no future, English poetry का कोई फ्यूचर नहीं है, कोई भविष्य नहीं है, without the invaluable work done by Eliot. कितनी बड़ी बात कह दी कि इलियट द्वारा किए गए अमूल्य, इनवैल्यूबल का मतलब जिनका कोई मूल्य नहीं, जिनका कोई वैल्यू नहीं, अ, that means जिसका मूल्य लगाया नहीं जा सकता, अमूल्य हैं, यानी कि बहुत प्रीसियस, इसका मतलब ये कह लो, ओके, कीमती। अमूल्य कार्यों के बिना अंग्रेजी कविता का कोई भविष्य नहीं होता। फिर रिपीट कर देता हूँ, एक एक लाइन को हिंदी में भी लिख लीजिएगा क्योंकि ये हमारी मातृभाषा है और अच्छा याद रहता है इससे। इलियट द्वारा किए गए इनवैल्यूबल वर्क्स के बिना अंग्रेजी कविता का कोई फ्यूचर नहीं होता, अंग्रेजी की, आ, कविता का कोई भविष्य नहीं होता। ये किसकी राय है, ऐसा कमेंट किसने किया? तो ऐसा कमेंट करने वाले फ्रैंक कैरमोड थे। कौन थे? फ्रैंक करमोड। अगला 58 पे T.S. Eliot dominated the literary scene and came to be known as the Pope of Russell Square. यानी कि इलियट साहित्यिक दृश्य पर हावी हो गए। एक कहा जाने लगा कि रसेल स्क्वायर, क्या? Pope of Russell Square. अब इसका अर्थ क्या हुआ? Eliot dominated the literary scene, literary scene पर तो वो डोमिनेटेड थे ही थे, and came to be known as, और उनको किस नाम से भी जाना जाने लगा? पोप ऑफ रसेल स्क्वायर के नाम से। ठीक है, नोन एज, ध्यान रखिएगा, came to be known as the pope of Russell Square, याद रहेगा इलियट के बारे में। अगला नेक्स्ट एक ये मोस्ट, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है, यूजीसी नेट में पूछा गया, ओके, आरपीएससी PGT 2011 में, 11 में जीआईसी लेक्चर 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए मैंने रखा। और मैंने क्या कहा आपसे कि t.s. eliot के जो वेस्टलैंड को आपको क्यों पढ़ना चाहिए, क्यों, ये तो मैंने सिर्फ एक दो क्वेश्चन रखे, मैं इनके पूछे हुए क्वेश्चंस को लेकर आऊँगा थोड़ा समय बाद। ओके, तो आ, मैं थोड़ा सा अभी बायोग्राफी बनाने में व्यस्त हूँ। आपकी दो बायोग्राफी PGT में बनाने के लिए रह गई हैं, उनको भी एक मैथ्यू अर्नाल्ड और एक बायोग्राफी और बची है, इन दोनों बायोग्राफी को बना दूं। इसके बाद मैं इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क को भी डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ में। तो यहाँ से देखिएगा कि t.s. eliot का जो वेस्टलैंड है वो डेडिकेट किसको है, टू ओके इल मिगलियर फेब्रो। अच्छा, ये जो टू इल मिगलियर फेब्रो है, इसका अर्थ क्या होता है, ये किसके लिए बोला गया? ए बेटर क्राफ्टमैन इसका अर्थ होता है दोस्तों। क्या होता है, कहीं पर पूछा गया ये भी क्वेश्चन कि what is the mean of il मिगलियर फैब्रो, इसका मीनिंग क्या होता है? तो इसका मीनिंग क्या होता है? The better craftsman. अगर कहीं the better craftsman लिखा हो तो समझ लीजिएगा इल मिगलियर फैब्रो की बात कर रहा है, और ये बेस्ट लैंड, वेस्टलैंड से रिलेटेड है, और वेस्टलैंड कैसे रिलेटेड? T.S. eliot. तो ये लिंक याद रखिएगा, ठीक है। उन्होंने क्वेश्चन ये करा है, पहले हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। t.s. eliot की जो दी वेस्टलैंड है इसमें मैग्लियर फैब्रो जो कि एक बेहतर शिल्पकार थे, अ बेटर क्राफ्ट्समैन का मतलब एक बेहतर शिल्पकार थे, को समर्पित है। तो किसको समर्पित है ये दी वेस्टलैंड? किसको डेडिकेट किया है वेस्टलैंड को t.s. eliot ने? तो एजरा पाउंड के लिए डेडिकेट किया। किसको डेडिकेट किया है? Ezra Pound. Ezra pound ने जो है इनको बहुत हेल्प किया था, ध्यान रखिएगा। तो एजरा पाउंड हो गया। अब डेडिकेटेड एजरा पाउंड भी अपने आप में बहुत ही डोमिनेंट पर्सनालिटी हैं, ध्यान रखिए इन बात को। Eliot, T.S. Eliot dedicate करते हैं his poem, अपनी पोइम वेस्टलैंड को बाय राइटिंग लिखकर अ लेटर इन विच, एक पत्र लिख करके इन विच जिसमें ही रोट लिखते हैं फॉर एजरा पाउंड के लिए। एजरा पाउंड के लिए क्या बोलते हैं? इल मिगलियर फैब्रो, यानी कि एक बेहतर शिल्पकार कह करके पुकारते हैं एजरा पाउंड को। तो हम ये कह सकते हैं t.s. eliot ने अपनी पोइम वेस्टलैंड को किसको डेडिकेट किया? एजरा पाउंड के लिए। अगला क्वेश्चन जो कि हमने क्या बताया, वेस्टलैंड का बहुत पूछा जाता है। इसमें बेसिकली क्या होता है, find the correct sequence of the sections the wasteland का। एक्चुअली आपका ये वेस्टलैंड पांच सेक्शंस में डिवाइड है, तो इसका जो सेक्शन है वो सिक्वेंसली लगे हुए नहीं है, इधर उधर लगे हुए हैं, तो आपको सीक्वेंस से लगाना है। ये भी क्वेश्चन आपके यूजीसी नेट 2005 में, 13 में और जीआईसी लेक्चर 2016 में पूछा गया है दोस्तों। यहाँ पर आप समझिएगा कि कैसे कौन सा क्वेश्चन हमारा सही होगा। तो हम तुम्हें पहले भी बता चुके हैं, ऐसा ये पाँच चार ऑप्शन यहाँ पर हैं, एक दो तीन चार। इन चार में ध्यान से देखिएगा जो मैं सीक्वेंस बोल रहा हूँ, पहला सेक्शन में और जो भी सीक्वेंस मिल जाए वही ऑप्शन हमारा सही होगा। पहला सेक्शन है, ये पोइम कब आई, 1922 में पब्लिश हुई थी, ध्यान रखिएगा, ठीक, पहली चीज़। दूसरा हमने कहा इनको क्या याद रखना है, इनका सीक्वेंस मैं बोल रहा हूँ, आप सीक्वेंस में चेक करिए कौन सा सही है ध्यान से। पहला सेक्शन इसका था the burial of the dead, the burial of the dead पहला, तो एक तो ये है और एक ये है, बाकी ये तो दो अपने आप में कैंसिल हो गए दोनों ही, ठीक है। दूसरा सेक्शन था अ गेम ऑफ चेस, इसमें भी है और इसमें नहीं है, तो देखो ये भी कैंसिल।
तीसरा the fire सरमन, चौथा डेथ बाई वाटर और पांचवा इसमें दिया नहीं है व्हाट द थंडर सेड। तो समझ गए ए ऑप्शन इसका क्या होगा, सही होगा। कौन सा आंसर कौन सा होगा, ए वाला, यानी कि the correct sequence of the section कौन सा है, हमने यहाँ पर दिया है वेस्टलैंड का 1922 में पब्लिश हुई थी और t.s. eliot का पहला सेक्शन कौन सा है, the burial of the dead है। सेकंड सेक्शन कौन सा है, गेम ऑफ चेस है। थर्ड सेक्शन फायर सरमन है। Fourth section dead by death by water है और फिफ्थ सेक्शन इसका व्हाट द थंडर सेड है साथियों। ओके, अगला 60 नंबर पॉइंट देख लीजिएगा, हमारा लास्ट पॉइंट है ये आज का, बाकी हम लोग कल डिस्कस करेंगे आपके कल क्या आ, लास्ट पॉइंट क्या, इसको आज इतना ही रिकॉर्ड करेंगे। ओके, बाकी कल डिस्कस करेंगे आगे। The lamp sputtered, the lamp muttered in the dark, the lamp hummed, this musical line appear in the poem, किसमें, रैप्सोडी में। तो अब मैं इसको ज़रा बता देता हूँ आपको अच्छे से कि इसका अर्थ क्या हुआ। द लैम्प स्प्यूटर्ड, ओके, फिर अगला है the lamp muttered in the dark, यानी कि दीपक अंधेरे, दीपक ने थूक दिया, दीपक अंधेरे में बह गए, दीपक गुनगुनाया। इसका मतलब ये है, फिलहाल आपको लाइनें याद रखना है, सबसे बड़ी चीज़ ये है, यानी कि the lamp sputtered, the lamp mud muttered in the dark, the lamp hummed. Sputtered का मतलब होता है साथियों थूकना, स्प्यूट। म्यूटर्ड का मतलब होता है गुनगुनाना, या ये कह सकते हैं हम्ड का मतलब गुनगुनाना और म्यूटेड का मतलब होता है अंधेरे में बह जाना। ओके, इसको बोलते हैं। दीज म्यूजिकल लाइन, ये म्यूजिकल लाइन किस में अपीयर होती हैं, कौन सी पोएम में, तो t.s. eliot के द्वारा एक पोएम लिखी गई रैप्सोडी। ओके, तो इसमें इसको अब दिखाया जाता है। ओके, रैप्सोडी, तो रैप्सोडी ध्यान रखिएगा इसको, ये पोइम है किसकी, t.s. eliot की दोस्तों। अगली जो इसका पार्ट थर्ड होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे इकसठ से लेकर के 61 से लेकर के हमारा आएगा 80 तक। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।